हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope you all are very well. प्यारे दोस्तों, आपके सामने ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो कि आपके आगामी एडमिशन से रिलेटेड है और काफ़ी हद तक बहुत सारे बच्चों को ये थोड़ा सा आ, एक तरीके से इंफॉर्मेटिव भी रहेगा और उनको डिस्टर्ब भी कर सकता है। दरअसल बात पुरानी है, 2020 में जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई थी उसके अकॉर्डिंग हम बात करेंगे। वो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट भी मैं आपको दिखा करके और सारी चीज़ें क्लियर कर दूंगा। बट उसमें बात की गई थी एक नए करिकुलम फ्रेमवर्क की जिसमें चार ईयर का अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम होगा। हालांकि दिल्ली यूनिवर्सिटी में पहले से भी नॉर्मल कोर्सेज के चार साल के अंडर ग्रेजुएट कोर्स होते आए हैं, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन फिलहाल दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अपनी जो ये करिकुलम फ्रेमवर्क है वो जारी कर दिया। इसी तरीके से सारी यूनिवर्सिटी जारी जारी करेंगी जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है। तो इसे इत्मीनान से हम लोग देखते हैं, समझते हैं कि क्या फर्क पड़ेगा इसे और क्यों ये जरूरी है। DU has released the draft of undergraduate curriculum framework 2022 which is in line with the ethos of national education policy. अब इसमें मेजर चेंजेस को हम लोग देख लेते हैं कि हाईलाइट्स में क्या क्या है। DU release a draft, ये तो हो गया। DU has invited online suggestion from the students, parents, academicians, recruiters among others through a Google form. Google form के थ्रू आप इसका लिंक है उस पर भर दे सकते हैं, कुछ सजेशन हो तो अपना दे सकते हैं, है ना। फिर अगला है यूजीएफसी यानी करिकुलम फ्रेमवर्क को ही university grant framework of curriculum draft two thousand twenty two is available on the official website पे ये अवेलेबल है du.ac.in पे। DU Delhi University DU has released the draft of undergraduate curriculum framework 2022 which is in line with ethos of national। ये हमने देख लिया है, ये वेबसाइट के बारे में भी यहाँ बता रहा है और उन्होंने 30 जनवरी तक ऑनलाइन आपसे विचार मांगा है, अगर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे इसमें और भी इसके बारे में डिटेल दिया गया है। UGCF 2022 allows students to opt for at least four elective papers from any other discipline other than the one opted as core discipline. देखिए कोर डिसिप्लिन वैसे भी एक होता था पहले और उसके अलावा तीन चुनना पड़ता था, तो अब क्या होगा, अब ये चार चुनना होगा, है ना। मोटा मोटी मैं चीज इसमें बता देता हूं जो आपके काम की है। It is not maintain support hierarchy among fields of study, discipline, silos between different area of learning. The NEP based curriculum also provides a mandatory program on research methodology as one of the generic elevative course at the sixth and seventh semester. अब चूंकि एट सेमेस्टर का होगा तो उसमें से सिक्स एंड सेवेंथ में रिसर्च मेथोडोलॉजी की कुछ टॉपिक पे हो सकता है स्टूडेंट्स को डिसर्टेशन लिखना पड़े, यहाँ पे लिखा हुआ है।
है ना। Dissertation on major or minor at 7th and 8th semester. The new framework also provides a provision for multiple exit and re-entry. ये इसलिए कहा गया था कि अगर आपको लाइफ में कुछ काम हो, कुछ प्रायोरिटी हो, जो यहाँ लिखा भी हुआ है, तो आप उसे क्या करो, आप उसे ध्यान में रखते हुए आप हो सकता है सेकेंड ईयर पढ़ के छोड़ दो, फिर नेक्स्ट ईयर आ जाओ, तो ऐसे करने के लिए ये फ्रेमवर्क दिया जा रहा है। Multiple entry and multiple exit है, है ना। इसमें अगर आप दो साल पढ़ के निकलते हो तो दो साल की डिग्री दी जाएगी, ऐसा कोई प्रोविजन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में बात की गई थी। चलो अगला देख लेते हैं। UGCF 2022 has been drafted in a way that it helps promoting the holistic development in both academics and non-academic sphere of the students, providing them flexibility so that the students can develop the ability to choose their learning trajectories and programs. It will promote students' creativity and critical thinking. मतलब कुल मिला के बात इनका यही कहना है कि ये क्रिएटिविटी लाएगा, थोड़ा सा एक rational thinking, critical thinking, encourage logical decision making, innovation and और भी बहुत सारे चीज़ों को डेवलप करेगा। स्टूडेंट्स में बेसिकली फ्लेक्सिबिलिटी को ये बढ़ाएगा। अगर उन्हें कुछ और भी करने का मन हो, सपोज करो कई बार ऐसा देखा जाता है बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो आईआईटी के हैं बट उन्हें पॉलिटिकल साइंस पढ़ने का भी मन करता है, ऐसा होता है कई दफा। वैसे बच्चों के लिए ये एक अच्छी बात रहेगी कि वो अपना जो भी अगर वो ह्यूमैनिटीज में है और साइंस का कोई सब्जेक्ट देखना चाहते हैं तो वो उनके काम का आएगा। आगे देख लेते हैं, ठीक है। Holistic development of students shall be nurtured through imparting the skills in initial year. कुछ स्किल्स भी दिए जाएंगे। These life skills courses shall include course on environmental and sustainable development studies. ये वैसे भी हर यूनिवर्सिटी को लागू करना था, जिसमें communication skill, ethics and culture, science and society, computational skill, ये सब जोड़ा गया है। आईटी एंड डाटा एनालिटिक्स, ये सब अदर स्किल्स में आएंगे जो कि है ना। तो ये सारी चीजें हैं जो आपके काम की थी न्यूज। सो आई होप आपको समझ में आया होगा और हम लोग ऐसे ही अपडेट लेते रहेंगे। So kindly subscribe this channel.